Vikram Ltd ने forfeit किए 5000 shares of Rahul who had applied for 6000 shares. तो Rahul के पास अलॉटेड शेयर तो 5000 हैं, मगर उसने अप्लाई किया था 6000 शेयर्स के लिए। ठीक है बच्चों, अब क्या रखा है आगे कि इसने allotment मनी नहीं पे किया जो कि पाँच रुपये पर शेयर था। उसके अलावा उसने फर्स्ट एंड फाइनल कॉल भी नहीं पे किया जो कि दो रुपये पर शेयर था। तो पाँच रुपये की allotment और दो रुपये की फर्स्ट एंड फाइनल कॉल उसने नहीं पे करी। क्लियर है बच्चों? अब शेयर की फेस वैल्यू दस रुपये है, सात उसने नहीं पे किए दस में से, तो कितने पे किए होंगे? तीन पे कर दिए होंगे। ठीक है बच्चों, अब कहा गया कि उसके forfeit किए हुए शेयर में से केवल तीन हजार शेयर्स को ही reissue किया गया at the rate rupees twelve per share as fully paid up. ठीक है बच्चों, तो forfeit तो किए गए थे पांच हजार शेयर्स, वो भी, अ, जो Rahul था उसने अप्लाई किया था छह हजार शेयर के लिए, and he did not pay allotment of five and first and final call of rupees two per share. उसने केवल एप्लीकेशन के तीन रुपये पर, अ, जो है पर शेयर पे करे हैं। तीन हजार शेयर ही reissue करे गए हैं, बारह पर शेयर उनको reissue करा गया है, as fully paid up reissue करा गया है। तो आइए बच्चों, पहले बनाएंगे हम forfeiture की एंट्री एंड then reissue की एंट्री एंड then gain की एंट्री। ठीक है बच्चों, लेकिन उससे पहले हम निकाल लेते हैं allotment का कॉल्स इन अरियर, क्योंकि allotment का अरियर जो होना चाहिए पाँच इंटू पाँच पच्चीस हजार, उससे कुछ कम होगा। क्यों कम होगा समझिएगा बच्चों। इसने छह हजार शेयर मांगे थे, इसे पाँच हजार शेयर मिले, इसका मतलब इसने हजार शेयर का पैसा एक्स्ट्रा दिया होगा एप्लीकेशन के टाइम पे, जिसे आगे allotment में शिफ्ट कर दिया गया होगा, यानी इसका तीन हजार रुपये allotment का पहले से आया हुआ है। ठीक है बच्चों, अब इसे देने हैं allotment पे पाँच हजार इंटू पाँच, दैट इज पच्चीस हजार, जिसमें से पच्चीस हजार में से बच्चों कितना पहले आया हुआ है, तीस हजार रुपये पहले आया हुआ है, है ना, तीन हजार रुपये सॉरी। तो उसका जो allotment का अरियर आएगा वो पाँच हजार इंटू पाँच तो करना ही करना है, मगर तीन हजार माइनस करना मत भूलिएगा। तो इसका allotment का अरियर बाईस हजार होगा, ना कि पच्चीस हजार। फर्स्ट कॉल का अरियर पाँच हजार इंटू दो दस हजार ही होगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। Allotment का अरियर निकालते समय ये तीन हजार रुपये जरूर माइनस करिएगा। ये तीन हजार रुपये कहाँ से आए बता देता हूँ। इसने हजार शेयर एक्स्ट्रा मांगे थे जो उसे नहीं मिले, तो हजार इंटू तीन तीन हजार जो एप्लीकेशन से allotment में गया होगा इसका एक्स्ट्रा पैसा, तो इसका allotment का अरियर आपका बाईस हजार आएगा। ठीक है, अब कर लेते हैं इसके शेयर forfeit. जब शेयर forfeit करेंगे तो share capital अकाउंट डेबिट हो जाएगा Calls in arrear account credit कर दीजिए, नहीं तो आपको शेयर allotment और share first and final call लिखना पड़ेगा दोनों के नाम। अगर आपने calls in arrear account open किया है तो सिर्फ कॉल्स इन अरियर का नाम लिखना होगा। और लिखिए share forfeiture account, shares forfeiture account या शेयर्स forfeited अकाउंट या फिर forfeited शेयर अकाउंट। ठीक है बच्चों, पाँच हजार इंटू दस पचास हजार यहाँ आ जाएगा। अरियर में बाईस हजार allotment के अरियर थे और दस हजार फर्स्ट एंड फाइनल कॉल के अरियर थे, तो ये हो जाएगा बत्तीस हजार और फॉरफीट किया हुआ पैसा आ जाएगा अठारह हजार। बैलेंसिंग फिगर क्लियर बच्चों, ठीक है ना। तो ये देख लीजिए, ये हो गई forfeiture की एंट्री। अब रीइश्यू करने हैं केवल तीन हजार शेयर्स, वो भी बारह पर शेयर रीइश्यू करना है फुली पेड अप मानते हुए। तो आइए बच्चों रीइश्यू की एंट्री पास करते हैं। तो जब इसका शेयर रीइश्यू किया जाएगा तो तीन हजार शेयर ही रीइश्यू करिएगा। बारह पर शेयर का रीइश्यू करा है, फुली पेड अप मान के रीइश्यू किया है, तो बैंक अकाउंट डेबिट होगा तीन हजार इंटू बारह से, दैट इज छत्तीस हजार। share capital अकाउंट होगा तीन हजार इंटू दस से, क्रेडिट तीस हजार, और जो एक्स्ट्रा पैसा लिया है वो जाएगा सिक्योरिटीज premium अकाउंट में। छत्तीस हजार यहाँ आ गया, तीस हजार यहाँ आ गया और छह हजार यहाँ आ गया। ये बन गई इसके रीइश्यू की एंट्री। अब गेन की एंट्री बनाने से पहले गेन कैसे निकालना है पहले वो देख लीजिए बच्चों। इसका टोटल फॉरफिट क्या पैसा था अठारह हजार और वो था पांच हजार शेयर्स का। अगर पांच हजार शेयर्स का फॉरफिट किया पैसा अठारह हजार रुपये है तो तीन हजार शेयर्स का फॉरफिट किया पैसा कितना होगा? तो उसका फॉर्मूला होता है forfeited अमाउंट जो कि अठारह हजार था जब आपने शेयर फॉरफिट किया था, upon number of forfeit share into number of reissued shares minus discount on reissue जो कि दिया ही नहीं गया क्योंकि शेयर premium पे रीइश्यू हो गए, तो ये कैंसिल हो जाएगा। और अठारह इंटू तीन होता है आपका चौवन, चौवन को आप डिवाइड कर दीजिए पाँच से, चौवन हज़ार को, तो ये आएगा दस हज़ार आठ सौ। तो आपका गेन निकल कर आ गया दस हज़ार आठ सौ। और गेन की एंट्री बच्चों, share forfeiture account debit to share to capital reserve account, share forfeiture account debit to capital reserve account. ये देख लीजिए बच्चों, share forfeiture account debit to capital reserve account, और आंसर कितना आएगा बच्चों? दस हजार आठ सौ, टेन थाउजेंड एट हंड्रेड। क्लियर बच्चों? तो इस तरह से हमारा क्वेश्चन नंबर 23 का सेकंड ऑप्शन का पहला पार्ट कंप्लीट हो गया, ए पार्ट। मैं cbse sample paper 2023 की बात कर रहा हूं जो CBSE ने रिलीज किया है फॉर द बोर्ड एग्जामिनेशन 2023। क्लियर बच्चों? अब इसके सेकंड पार्ट की बात करते हैं, पार्ट बी की।
पार्ट बी में कहा है कि Ratan Ltd ने forfeit किए हैं तीन हज़ार शेयर्स, जो कि फेस वैल्यू है दस पर शेयर। जितने शेयर forfeited किए गए वो तीन हज़ार हैं, फेस वैल्यू रुपीज़ टेन है। इनको दो रुपये premium पर इशू किया गया है ओरिजिनली, और जो हमारा डिफॉल्टर है उसने दो रुपये नहीं पे करे हैं फर्स्ट कॉल के, फाइनल कॉल के तीन रुपये के मांगे नहीं गए हैं। ठीक है बच्चों, यानी शेयर की जो कॉल्ड अप वैल्यू है वो सात पर शेयर आ जाएगी, बिकॉज कॉल्ड अप वैल्यू निकालने के लिए शेयर की फेस वैल्यू में से जितना पैसा नहीं मांगा गया वो हटा दीजिए, तो कॉल्ड अप वैल्यू सेवन आ जाएगी। उसने नहीं पे करे हैं दो, यानी पे कितने करे होंगे पाँच, एप्लीकेशन और allotment के मिला के। एंड, uh, ये तो बात हो गई कैपिटल की। व्हाट अबाउट premium, वो मिला या नहीं मिला, और क्या वो इस पाँच में शामिल है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये दस कैपिटल के हैं, वो इस पाँच में शामिल नहीं है। लेकिन ये कंफर्म है कि वो मिल चुका है, क्योंकि premium के बारे में जब कुछ नहीं बताया गया होता तो वो allotment के साथ ही लिया गया होगा। ठीक है, और allotment का पैसा मिले हुए पैसे के अंदर है, तो premium का पैसा भी मिला हुआ है। ठीक है बच्चों, लेकिन आपको पता है premium के बारे में एक बात कि अगर premium मिल चुका होता है तो उसको डेबिट नहीं किया जाता at the time of forfeiture of shares. तो सिक्योरिटीज premium अकाउंट डेबिट नहीं होगा at the time of forfeiture of shares, क्योंकि premium मिल चुका है। तो मिला हुआ पैसा सात नहीं केवल पाँच कहलाएगा, जो कैपिटल का मिला हुआ पैसा है। Premium का मिले हुए पैसे को हम डेबिट नहीं करा करते at the time of forfeiture of shares. तो आइए बच्चों, ये तो हो गई एंट्री, मतलब forfeiture के बारे में इंफॉर्मेशन। कैपिटल में आ जाएगा तीन हज़ार इंटू सात, क्योंकि हमने सात रुपये कॉल्ड करे हैं, इक्कीस हज़ार। अरियर में आ जाएगा तीन इंटू दो, छः हज़ार, और forfeiture में आ जाएगा तीन इंटू पाँच, पंद्रह हज़ार। ठीक है बच्चों, अब बात करते हैं reissue की। इनमें से केवल दो हज़ार शेयर ही reissue करे गए हैं, दस रुपये का बेचा है फुली पेड अप मानते हुए। तो reissue तो बहुत सिंपल है, reissue पार पे हुआ है, फुली पेड अप माने तो कैपिटल में दस रुपये डालना पड़ेगा पर शेयर के हिसाब से, और बैंक में भी दस आ रहा है, यानी reissue पार पे हुआ है। तो आइए बच्चों बना लेते हैं इसके forfeiture की एंट्री, देन reissue की एंट्री एंड देन गेन की एंट्री। गेन की एंट्री चाहे कहा जाए या ना कहा जाए क्वेश्चन में आपको बनानी ही होती है। तो forfeiture की एंट्री बच्चों, share capital अकाउंट डेबिट, याद रखिएगा सिक्योरिटीज premium डेबिट नहीं होगा। तो share capital अकाउंट डेबिट होगा बच्चों आपका तीन हजार इंटू सात, इक्कीस हजार, क्योंकि सात रुपये ही कॉल्ड हुए हैं। To calls in arrear account या फिर to shares forfeiture account, sorry to share first call account, arrear open नहीं किया होगा तो तीन हजार इंटू दो छः हजार, और शेयर्स forfeiture अकाउंट में आ जाएगा आपका तीन हजार इंटू पाँच, जो कैपिटल का मिला हुआ पैसा है केवल वही, premium के मिले हुए पैसे को हम forfeiture में और कैपिटल में कहीं भी इंक्लूड नहीं करते हैं। ये बन गई forfeiture की एंट्री। आइए एंट्री देखते हैं reissue की। Reissue की एंट्री होगी बैंक अकाउंट डेबिट, क्योंकि reissue पार पे हुए हैं तो bank account debit to share capital account.
दो हज़ार इंटू दस, बीस हज़ार रुपये। अब गेन के एंट्री तो आप जानते हैं बच्चों, share forfeiture account debit to capital reserve. नहीं जानते तो आप जान लीजिए, जो कैपिटल गेन होता है री इशू ऑफ फॉरफिट शेयर पे जो गेन होता है उसे कैपिटल गेन कहा जाता है और कैपिटल गेन कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर किए जाते हैं। अब गेन आया कितना वो समझिएगा बच्चों, ठीक है बच्चों। तो गेन निकालेंगे कैसे वो देख लीजिए बच्चों, यहाँ देख लेते हैं इतने पोर्शन में आपको पंद्रह हजार रुपये मिले हुए थे, लेकिन वो तीन हजार शेयर्स का फॉरफिट अमाउंट था, हमने री इशू करे हैं केवल दो हजार शेयर। तो जब भी कम शेयर री इशू होते हैं तो ये फॉर्मूला लगा लीजिएगा, total forfeited amount upon total number of forfeited shares into number of reissued shares minus discount on reissue, जो कि दिया ही नहीं गया क्योंकि शेयर पार पे री इशू हुए थे। तो ये आपका निकल कर आ जाएगा दस हजार रुपये, यानी आपका गेन जो हुआ है वो दस हजार रुपये का हुआ है, ठीक है बच्चों। तो इस तरह से हमारा ये पर्टिकुलर क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है बच्चों, एंड आई होप आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है वो भी मैं जल्दी ही डिस्कस करूंगा, ठीक है, साथ साथ ही कर लेंगे, बट इस पर्टिकुलर वीडियो में अभी मैं इन दोनों क्वेश्चन को ले रहा हूँ। This is question number 23, option number 2, और उसके हमने दोनों पार्ट कर लिए ए एंड बी। क्लियर बच्चों? Thank you. Otua Ltd ने, जिसकी रजिस्टर्ड ऑथराइज कैपिटल दो लाख equity shares है और एक शेयर सौ रुपये का है, ऑफर किए 60,000 शेयर्स फॉर पब्लिक सब्सक्रिप्शन। जो शेयर इशू किए गए हैं उनका नंबर है 60,000। इन्हें premium पे इशू किया गया है 25% पे, और सौ रुपये का 25% होता है 25, ठीक है बच्चों। और कंपनी 40 एप्लीकेशन पे ले रही है और बचा हुआ पैसा allotment पे ले रही है, जो कि हो जाएगा 60 प्लस 25, ठीक है बच्चों, 60 कैपिटल के और 25 premium के। कंपनी इशू किए हैं 60,000 शेयर, ध्यान रखिएगा बच्चों। एप्लीकेशन आई है 85,000 शेयर्स की, यानी पब्लिक ने जो अप्लाई किया है वो 85,000 शेयर्स के लिए किया है, और कंपनी ने pro rata बेसिस पे इस रेशियो में ये सारे शेयर अलॉट करे हैं। इसका मतलब होता है कि ये 60,000 शेयर्स जो हैं अलॉट किए गए हैं ऑन pro rata बेसिस इस तरह से, यानी हर 5 मांगने वाले को 4 शेयर दिए गए होंगे। ये बिल्कुल मत समझिएगा कि 85 वालों को 60 दिए हैं, इनमें से कुछ एप्लीकेशन रिजेक्ट भी हुई हैं, वो हमें कैसे पता चलेगा? तो पहले पता करिए कि कितने लोगों को ये 60,000 शेयर दिए हैं, ठीक है बच्चों। वो मैं बताऊंगा अभी आपको कितने, अ, शेयर्स पे pro rata लगाया गया है और कितना जो है रिजेक्ट हुआ है, वो मैं आपको अभी बताऊंगा बच्चों। पहले क्वेश्चन पूरा पढ़ लेते हैं।
Mister Anand जिनके पास चार हजार शेयर्स थे, उन्होंने allotment मनी नहीं दिया, उनका शेयर फॉरफीट हो गया। उनके फॉरफीट किए हुए शेयर्स में तीन हजार शेयर्स को ही रीइशू करा गया at a discount of rupees twenty per share. आपसे कहा गया है जनरल एंट्रीज बनाइए। तो आइए बच्चों मैं आपको समझाता हूं कि कितने शेयर्स अप्लाइड जो है pro rata कैटेगरी अप्लाइड शेयर्स हैं और कितने रिजेक्टेड हैं। ठीक है बच्चों, आइए देखते हैं। अगर कंपनी ने हर पांच मांगने वाले को चार शेयर दिए हैं तो साठ हजार शेयर किनको दिए गए होंगे वो निकालने के लिए पांच ऊपर चार नीचे इंटू साठ हजार कर दीजिए। इसका मतलब कंपनी ने पचहत्तर हजार मांगने वालों को ये साठ हजार शेयर्स दिए हैं। तो pro rata कैटेगरी जो है वो इस तरह से है बच्चों, पचहत्तर और साठ। इसका मतलब दस हजार एप्लीकेशन रिजेक्ट करी गई होंगी, क्योंकि टोटल एप्लीकेशन जो आई थी वो एटी फाइव थाउजेंड थी। कंपनी केवल साठ हजार शेयर इशू कर सकती थी, जो उन्होंने पांच और चार के रेशियो में इशू कर दिया, यानी कि पचहत्तर मांगने वालों को साठ हजार शेयर दे दिए होंगे। तो आप ये बिल्कुल मत समझिएगा कि पिचासी वालों को साठ दिए गए हैं, इनमें से दस तो रिजेक्ट भी हुए हैं। सही है बच्चों, आई बात समझ में? तो आइए बनाते हैं अपनी जर्नल एंट्रीज। क्लियर है बच्चों? आ जाइए। जो पहले एंट्री बनाई जाएगी वो बनाई जाएगी जितनी एप्लीकेशंस आई हैं एटी फाइव थाउजेंड, उनसे बनाई जाएगी bank account debit to shares application account, जो कि होगा एटी फाइव थाउजेंड इंटू फोर्टी। ठीक है बच्चों, जो कि आएगा चौंतीस लाख। क्लियर बच्चों ये चीज? ये एंट्री बन गई पहली वाली एप्लीकेशन मनी रिसीव करने की। अब अगली एंट्री देखिए, एप्लीकेशन मनी को कितना कैपिटल में जाएगा, कितना शेयर allotment में जाएगा और कितना रिफंड होगा। आइए देखते हैं। share capital में जाएगा केवल साठ हजार शेयर्स का पैसा, साठ हजार इंटू फोर्टी होता है चौबीस लाख। यहां पे पूरा चौंतीस लाख लिखिए। यहां पे लिखिए टू शेयर्स allotment अकाउंट। जो pro rata कैटेगरी है उनकी पंद्रह हजार एप्लीकेशन एक्स्ट्रा थी, जिनको हम, जिनका पैसा हम आगे allotment में ट्रांसफर कर देंगे, रिफंड नहीं करेंगे। pro rata वालों का पैसा आगे allotment में ट्रांसफर किया जा सकता है। तो पंद्रह हजार इंटू चालीस होता है छह लाख। तो बैंक अकाउंट में उन दस हजार एप्लीकेशन का पैसा वापस करेंगे जिनको हमने रिजेक्ट कर दिया है। तो दस हजार इंटू चालीस होता है चार लाख। आप चेक कर सकते हैं ये पूरा चौंतीस लाख रुपए आपका एडजस्ट हो गया। चौबीस लाख कैपिटल में गए, साठ हजार इंटू चालीस, छह हजार इंटू सॉरी पंद्रह हज़ार इंटू चालीस, छः लाख उसमें गया, बिकॉज पचहत्तर वालों को साठ दिए हैं तो उनकी पंद्रह हज़ार एक्स्ट्रा एप्लीकेशन थी, उनका पैसा allotment चला गया। जिनको रिजेक्ट किया दस हज़ार इंटू चार चालीस, चार लाख, वो रिफंड हो गया, बैंक में चला गया। आइए अब allotment ड्यू कराते हैं। जो allotment मनी ड्यू कराया जाएगा वो कराया जाएगा साठ हज़ार शेयर पे ही, अब जितने कंपनी ने इशू किए थे। Allotment पे premium भी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो share allotment account debit to share capital account और टू सिक्योरिटीज premium अकाउंट। साठ हज़ार इंटू एटी फाइव होता है बच्चों इक्यावन लाख, सही है बच्चों। साठ हज़ार इंटू साठ होता है छत्तीस लाख और साठ हज़ार इंटू पच्चीस होता है आपका पंद्रह लाख। अब इक्यावन लाख में से आपका जो पैसा आया हुआ था छह लाख पहले का आया हुआ है, वो माइनस कर दीजिएगा जब allotment रिसीव करेंगे। और दूसरा जो हमारा मिस्टर आनंद हैं उनका भी allotment का अरियर आएगा बिकॉज उन्होंने allotment नहीं पे किया, ठीक है, उसे ही माइनस करेंगे। अब मिस्टर आनंद का जो allotment का अरियर है वो आप इन तीन स्टेप फॉलो करके निकालिएगा। जब भी किसी व्यक्ति को pro rata बेसिस पे शेयर मिलते हैं और वो आगे allotment नहीं देता तो उसके लिए तीन स्टेप फॉलो किए जाते हैं। पहले स्टेप में निकालिए उसके अप्लाइड शेयर्स, क्योंकि उसके अलॉटेड गिवन है। अगर अलॉट अप्लाइड गिवन होते तो हम अलॉटेड निकालते, तब हमारा चार ऊपर आता पाँच नीचे। अभी हमें उसके अप्लाइड शेयर्स निकालने हैं, इसलिए पाँच ऊपर चार नीचे, अप्लाइड वाला रेशियो ऊपर अलॉटेड वाला रेशियो नीचे, इंटू इसके अलॉटेड शेयर्स। तो इसके अप्लाइड शेयर आ गए स्टेप वन से पाँच हज़ार। स्टेप टू से ये पता करिए इसने कितना पैसा फालतू दिया था एप्लीकेशन पे जो आगे allotment में गया होगा। मिस्टर आनंद ने पाँच हज़ार शेयर मांगे थे, उन्हें मिले केवल चार हज़ार शेयर्स। इसका मतलब उनका हज़ार शेयर का पैसा एक्स्ट्रा आया हुआ है और एप्लीकेशन मनी चालीस रुपये था। इसको चालीस रुपये को के हिसाब से हज़ार शेयर का जो एक्स्ट्रा पैसा आया हुआ है वो चालीस हज़ार रुपये है, जो आगे शेयर allotment में ट्रांसफ़र किया गया, चालीस हज़ार। अब इन्हें allotment देनी है तीसरे स्टेप में, आप इसका allotment का एरिया जब निकालेंगे तो चार हज़ार इंटू एटी फाइव जितना उन्हें देना है ये हो जाएगा बच्चों चौंतीस हज़ार, नहीं तीन लाख चालीस हज़ार हो जाएगा। कितना हो जाएगा बच्चों? तीन लाख चालीस हज़ार। तीन लाख चालीस हज़ार में से चालीस हज़ार माइनस कर दीजिए, उनका पहले का आया हुआ पैसा है। ठीक है बच्चों, तो कितना हो जाएगा बच्चों? 85 इंटू फोर थाउजेंड होता है तीन लाख चालीस हजार। ठीक है बच्चों, तीन लाख चालीस में उसका पहले इसका पैसा जो एप्लीकेशन से allotment में गया था वो माइनस कर दीजिए। होता क्या है बच्चों कि जो भी पर्सन pro rata कैटेगरी को बिलोंग करता है उसका अरियर जो allotment का होता है जितना नॉर्मल लोगों का आया करता है उससे हमेशा कम रहेगा, क्योंकि इन लोगों का कुछ ना कुछ पैसा पहले से आया हुआ होता है टुवर्ड्स allotment. ठीक है बच्चों, तो कितना पैसा आया था वो ढूँढने के लिए हमने पता किया कि जो मिस्टर आनंद ने कितने शेयर मांगे थे। उन्होंने मांगे थे पाँच हज़ार शेयर, उन्हें मिले थे चार हज़ार शेयर, तो इसका मतलब उन्होंने हज़ार शेयर का पैसा चालीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा दिया हुआ है। अब उन्हें चार हज़ार शेयर का ही allotment देना है, चार हज़ार इंटू एटी फाइव तीन लाख चालीस हज़ार। पहले से इनका चालीस हज़ार आया हुआ है एप्लीकेशन से allotment की तरफ, वो माइनस कर दिया, तो इनका allotment का अरियर आया केवल तीन लाख रुपए, ना कि तीन लाख चालीस हज़ार। एक नॉर्मल बंदा होता है, फुल कैटेगरी का बंदा होता है, यानी जिसको जितने शेयर मांगे उतने ही मिले होते हैं, उनका अरियर निकालते तो तीन लाख चालीस ही आता, कुछ पिछला माइनस नहीं होता। मगर pro rata कैटेगरी वाले पर्सन्स का कुछ ना कुछ पैसा पहले जरूर आया हुआ होता है, उसे माइनस करना मत भूलिए। इसलिए तीन स्टेप हमेशा याद रखिए। अगर इस पर्सन के अप्लाइड शेयर दे रखे हैं तो अलॉटेड निकालिए, अलॉटेड, अलॉटेड दे रखे हैं तो अप्लाइड निकालिए। दूसरा, फिर इसने कितना पैसा एप्लीकेशन पे एक्स्ट्रा दिया था जो आगे allotment में गया, फिर इसका allotment का अरियर कितना है। ठीक है, his allotted share into allotment money minus excess application money which was transferred to allotment, वो कर दीजिएगा। इसका allotment का अरियर आ गया तीन लाख। क्लियर बच्चों? अब बना लेते हैं allotment के रिसीविंग की एंट्री, फिर इसके शेयर फॉरफिट करने की एंट्री, फिर इसके शेयर री इशू करने की एंट्री, फिर इसके शेयर पे होने वाले गेन की एंट्री। allotment के रिसीविंग की एंट्री बनेगी bank account debit calls in arrears account debit to share allotment account. Share allotment में इक्यावन लाख माइनस छह लाख, जो कि आपका सेकेंड एंट्री में आप देख सकते हैं, जब एप्लीकेशन से allotment में ट्रांसफर किया था आपने टोटल पैसा छह लाख किया था, तो वो छह लाख माइनस हो जाएगा। allotment का अरियर तीन लाख आया, तो ये बचा बयालीस लाख जो allotment के टाइम पे रिसीव होगा। क्लियर हो गया बच्चों ये? अब इसका शेयर करते हैं फॉरफीट। क्लियर बच्चों? अब जब आनंद का शेयर फॉरफीट करोगे बच्चों तो share capital अकाउंट डेबिट होगा, साथ के साथ सिक्योरिटीज premium अकाउंट भी डेबिट होगा, क्योंकि इसने premium नहीं पे किया है, क्योंकि इसने allotment नहीं पे किया और premium allotment के साथ ही था।
To calls in arrears account, to shares forfeiture account. Clear बच्चों? तो इस तरह से चार हजार इंटू सौ चार लाख यहाँ आ जाएगा, चार हजार इंटू पच्चीस एक लाख यहाँ आ जाएगा। इसका अरियर तीन लाख आया था, अभी आपने देखा ही था, और इसका फॉरफिट अमाउंट दो लाख आ जाएगा। क्लियर बच्चों? ये हो गए मिस्टर आनंद के शेयर फॉरफिट। अब करते हैं मिस्टर आनंद के शेयर्स को रीइश्यू। और याद रखिएगा रीइश्यू केवल तीन हजार शेयर हुए हैं, पूरे चार हजार नहीं हुए हैं। तो मिस्टर आनंद के शेयर जब रीइश्यू करोगे बच्चों तो बैंक अकाउंट डेबिट होगा आपका, जितना डिस्काउंट दिया है वो शेयर फॉरफीचर डेबिट होगा। क्वेश्चन में साफ कर रखा है कि शेयर डिस्काउंट पे रीइश्यू करे हैं, कितने के रीइश्यू करे हैं वो मैं भी बता देता हूं आपको। टू share capital अकाउंट, यहां आएगा आपका तीन हजार इंटू सौ तीन लाख। एक्चुअली क्या है कि शेयर फुली कॉल्ड अप था, एंटायर फेस वैल्यू मांगी जा चुकी है, तो अंडरस्टूड है कि रीइश्यू के टाइम पे शेयर फुली पेड अप हो गए होगा। तो यहाँ पे तीन हजार इंटू सौ डालिएगा, तीन लाख। बीस रुपए का डिस्काउंट दिया था, तीन हजार इंटू बीस होता है साठ हजार रुपए, और बचा हुआ दो चालीस आ जाएगा बैंक में। क्लियर बच्चों? अब निकालते हैं हम इनका gain on the reissue of forfeited shares. ठीक है बच्चों, तो, आ, आपको पता होगा बच्चों, अभी जब हमने जब फॉरफिट किया था मिस्टर आनंद के शेयर को, तो उनका फॉरफिट अमाउंट था दो लाख रुपए, जब शेयर फॉरफीचर में क्रेडिट किया था हमने। ठीक है बच्चों, तो दो लाख में से ये दो लाख तो कितने शेयर का पैसा था, चार हजार शेयर्स का, लेकिन चार हजार शेयर थोड़ी रीइश्यू हुए, रीइश्यू तो कितने शेयर हुए, केवल तीन हजार। तो जब भी कम शेयर रीइश्यू होते हैं तो total forfeit amount upon total forfeit share into number of share reissued कर दी जा रही है, ताकि पता चल जाए कि तीन हजार शेयर का फॉरफिट अमाउंट कितना है। तो ये आ जाएगा डेढ़ लाख रुपए और माइनस जितना डिस्काउंट दिया जो कि है साठ हजार रुपए, तो आपका जो गेन आएगा on the reissue of forfeit share वो आएगा नब्बे हजार रुपए। अब गेन की एंट्री क्या होती है बच्चों? गेन की एंट्री होती है share forfeiture account debit to capital reserve account ninety thousand, ninety thousand.
याद रखिएगा बच्चों, जब भी कंपनी सारे शेयर रीइशू नहीं करती है तो total forfeit amount upon number of forfeit share into number of reissued share, इस तरह से आप पहले प्रोपोर्शनेट फॉरफिट अमाउंट निकाल लीजिए, उन शेयर्स का फॉरफिट अमाउंट निकाल लीजिए जिनको रीइशू करा गया है, और माइनस उनका डिस्काउंट उनके रीइशू पे, तो गेन आ जाएगा। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, ये cbse sample paper 2023 में गिवन क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 23, ठीक है, जो CBSE बोर्ड ने रिलीज किया है फॉर द बोर्ड एग्जामिनेशन 2023। उम्मीद करता हूं बच्चों आपको अच्छी तरह से ये समझ में आ गया होगा। थैंक यू बच्चों।